दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके BSc second year third semester botany के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक Plant Taxonomy से जुड़े हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ सॉल्व करने वाले हैं। और ये ऐसे MCQ हैं जो कि आपके न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर आधारित हैं और आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो आप वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। वीडियो में हम Plant Taxonomy से जुड़े हुए जितने भी MCQ हैं उसको सॉल्व करेंगे और जहाँ भी ज़रूरत होगी उसे एक्सप्लेन करने की, उस क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन भी करते चलूँगा। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, the system of classification proposed by Bentham and Hooker is, यानी कि बेंथम और हुकर द्वारा प्रस्तावित वर्गीकरण किस पद्धति पर आधारित था। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है आर्टिफिशियल, दूसरा है न्यूमेरिकल, तीसरा है फाइलोजेनेटिक और लास्ट है नेचुरल। तो यहाँ पर आपको बता दें कि बेंथम और हुकर का जो क्लासिफिकेशन है वह न्यूमेरिकल यानी कि प्राकृतिक पद्धति पर आधारित है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है total number of series in Bentham and Hooker system of classification is, यानी कि बेंथम एवं हुकर के वर्गीकरण पद्धति में कुल कितने सीरीज हैं। आपके ऑप्शन है, पहला है 19, दूसरा है 21, तीसरा है 18 और लास्ट है 25। तो आपको बता दें कि बेंथम और हुकर के क्लासिफिकेशन में कुल 202 फैमिली हैं और जो टोटल सीरीज़ है वो है 21। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है according to international code of botanical nomenclature what ending is recommended for sub division. कह रहा है कि international code of botanical nomenclature के द्वारा अगर हम कोई सब डिवीज़न है तो उस सब डिवीज़न के लास्ट में क्या लगेगा, यानी कि जैसा कि अगर आपने पढ़ा होगा फैमिली, तो फैमिली के लास्ट में लगता है ए सी ए ई ए सी, ठीक है। तो उसी तरह आपको बताना है कि सब डिवीज़न के लिए लास्ट में कौन सा एंडिंग लगता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है फाइटिना। अगला क्वेश्चन है which of the following publication of Linnaeus laid the foundation of plant nomenclature, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा लीनियस का पब्लिकेशन है जो कि प्लांट नॉमेनक्लेचर के लिए स्थापित किया गया था। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है क्रिटिका बोटनिका, दूसरा है स्पीसीज प्लांटेरम, तीसरा है जेनरा प्लांटेरम और लास्ट है नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है स्पीसीज प्लांटेरम। अगला क्वेश्चन है system of classification presented by Hutchinson is, यानी कि जो हचिनसन का क्लासिफिकेशन था वह किस पर आधारित था, फाइलोजेनेटिक, आर्टिफिशियल, नेचुरल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हचिनसन का जो क्लासिफिकेशन था वो फाइलोजेनेटिक था। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए।
आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The type of specimen used by author to describe a plant for the first time is known as. Question में कह रहा है कि कोई स्पेसिमेन जिसका कि पहली बार ऑथर द्वारा किसी प्लांट को डिस्क्राइब करने में यूज़ किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन होलोटाइप, दूसरा है लेक्टोटाइप, तीसरा है नियोटाइप और लास्ट है पैराटाइप। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है होलोटाइप। तो होलोटाइप क्या होता है, नियोटाइप क्या होता है, लेक्टोटाइप क्या होता है, पैराटाइप क्या होता है, तो इस टॉपिक पर मैंने अलग से डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, तो आप ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिए ताकि इन टॉपिक से जुड़े हुए जो आपके कंसेप्ट है वो क्लियर हो सकें। तो वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है डुप्लीकेट ऑफ होलोटाइप इज, यानी होलोटाइप का जो अनुलिपि होता है उसे हम क्या कहते हैं। आपके ऑप्शन है नियोटाइप, आइसोटाइप, सिनटाइप और पैराटाइप। तो आपको बता दें कि होलोटाइप का जो डुप्लीकेट होता है वो होता है आइसोटाइप। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है biological species concept was proposed by, यानी कि जैविक जाति धारणा किसने प्रस्तावित किया था। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है लीनियस, दूसरा है मेयर, तीसरा है लव और लास्ट है हुकर। तो आपको बता दें बायोलॉजिकल स्पीसीज कंसेप्ट दिए थे मेयर ने, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है artificial system of classification plants was proposed by, यानी कि पौधों के वर्गीकरण की जो कृत्रिम विधि है वह किसके द्वारा दिया गया था। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है लीनियस, दूसरा है बेंथम हुकर, तीसरा है बेसी और लास्ट है हचिनसन। तो आपको बता दें कि पौधों के वर्गीकरण की जो आर्टिफिशियल सिस्टम है वो दिया गया था लीनियस के द्वारा। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है when species name exactly repeats generic name it is known as, यानी कि जब जाति नाम वंशी नाम को बिल्कुल दोहराता है तो उसे कहते हैं। तो क्वेश्चन को मैं आपको समझा देता हूँ। क्वेश्चन में कह रहा है कि जब जेनेरिक नेम और स्पीसीज नेम दोनों एक जैसे हों, जैसे कि चूहे का अगर देखें साइंटिफिक नेम रेटस रेटस, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्पीसीज नेम और साइंटिफिक नेम दोनों सेम है, तो इस तरह का कंडीशन आए तो उसे क्या कहा जाएगा। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है बेसियोनिम, दूसरा है टाटोनिम, तीसरा है होमोनिम और लास्ट ऑप्शन है सिनोनिम्स। तो जब जेनेरिक नेम और स्पीसीज नेम सेम होते हैं यानी कि दोहराए जाते हैं तो उसे हम बोलते हैं टाटोनिम। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है when the original type of material is not available and another species collected from the type of locality is chosen to serve as type it is called. कहने का मतलब है कि यदि मूल प्रकार का जो टाइप है या स्पेसिमेन है वो उपलब्ध नहीं है और एक अन्य प्रदर्श को उसी के स्थान पर एकत्र कर मूल टाइप के रूप में प्रयोग किया जाता है, तब हम उसे क्या कहते हैं। तो मैंने आपको अभी बताया कि मैंने इस टॉपिक पर वीडियो बनाया हुआ है, प्लीज़ आप वो वीडियो देख लीजिए, तभी आप इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन को कर पाएंगे। चलते हैं ऑप्शन की ओर। पहला ऑप्शन है पैराटाइप, दूसरा है सिन टाइप, तीसरा है साइजोटाइप और लास्ट है टोपो टाइप। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है सिन टाइप। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है the total number of angiosperms families in Bentham and Hooker system of classification is, यानी कि बेंथम एवं हुकर की वर्गीकरण पद्धति में आवृतबीजी पौधों की कुल कितनी संख्या है। तो बेंथम एवं हुकर के अगर हम वर्गीकरण को देखें तो इसमें जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट है इनकी कुल जो संख्या वो है 199। ये संख्या पहले की है, ठीक है, लेकिन इसमें अब तीन और ऐड हो गए हैं, तो अब जो कुल संख्या हो गई है वो है फैमिली की 202, यानी कि 202। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है two words comprising binomial nomenclature are, यानी कि द्विपद नाम वाले दो शब्द हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, हम सभी जानते हैं कि बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया था लीनियस ने और इसमें इन्होंने दो शब्द यूज़ किया था, जीनस और स्पीसीज। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। अगला क्वेश्चन है the term taxon for the first time was used by, यानी कि टैक्सॉन शब्द का प्रयोग पहली बार किसने किया था। तो टैक्सॉन शब्द का प्रयोग सबसे पहले मेयर ने किया था, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा, एग्जाम में कई बार इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है फादर ऑफ Taxonomy is, यानी कि वर्गिकी का पिता किसे कहते हैं। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है डी कैंडोल, दूसरा है हुकर, तीसरा है लीनियस और लास्ट है अरस्तु। तो आपको बता दें कि फादर ऑफ Taxonomy कहते हैं लीनियस को, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है Linnaeus published his concept of binomial nomenclature first in, यानी कि लीनियस ने द्विनामकरण की विचारधारा सर्वप्रथम प्रकाशित की थी। तो किसमें प्रकाशित किया था लीनियस ने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर को? आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है सिस्टमा नेचुरी, दूसरा है स्पीसीज प्लांटेरम, तीसरा है जेनरा प्लांटेरम और लास्ट है फिलोसफिया बोटेनिका। तो लीनियस ने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर का जो कंसेप्ट है वह पब्लिश किया था स्पीसीज प्लांटेरम में, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है border line cases between species and sub species are called, यानी कि जाति व उपजाति के बीच की जाति को क्या कहते हैं। अब क्या ऑप्शन है? पहला ऑप्शन है सिबलिंग स्पीसीज, दूसरा है सेमी स्पीसीज, तीसरा है सुपर स्पीसीज और लास्ट है सब स्पीसीज। तो जाति व उपजाति के बीच की जाति को हम बोलते हैं सेमी स्पीसीज, यानी कि अर्ध जाति। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, basic unit of classification is, यानी कि वर्गीकरण की मूल इकाई है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है जीनस, दूसरा है स्पीसीज, तीसरा है फैमिली और लास्ट है ऑर्डर। तो वर्गीकरण की जो मूल इकाई है वो है स्पीसीज, और आपको बता दें कि इसे वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई भी कहते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी स्पीसीज। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि Taxonomy पर आधारित था, और Taxonomy पर और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह दूसरा पार्ट भी Taxonomy से रिलेटेड बनाऊं तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि Taxonomy से जुड़े हुए MCQ का अगला पार्ट बनाऊं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।